आज शाहबाद विधानसवा में भाजपा द्वारा कारिकर्ता सम्मेलन का आयुजन किया गया। इस सम्मेलन में शाहबाद विधानसवा के हजारों भाजपा कारिकर्ताओं ने भाग लिया। सम्मिलन में शहाबात से भारती जंता पालटी के परतियाशी रहे सुभाष कल्चाना वे अन्य भाजपा नेताओं ने सम्मिलन में पहुंचने पर भाजपा जिलाध्यक शुशी लाणा का स्वागत किया और आभार जिताया। भाजबा परभारी रहे धुम्बन सिंकिर्मच भाजबा प्रदेश कारीकारिस दस्या बीबी करतार को और शाहवाद मंडल अज्यक्ष मुलक राज गुंबर दर्शन रणा सुरेंदर जैन राहूल शर्मसहित असंग के कारीकरताओं ने शिर्कत की और बहुत से वक्ताओं न लेता हूँ जो जिस तरह की व्यवस्था हैं हमने करनी चीज़ती उसमें थोड़ी चूप हुई है लेकिन मास्टर जी ने जितने कम समय में चुनाओं लड़ा काभिले तारिफ है आप पिछले चुनाओं से 2019 से लेकर हमारा वोट प्रसेंट बड़ा है हमारी वोट बड़ी हैं हमारे साथ आम आदमी ने जो अच्छा देखती है जो नसा मुक्त सहाबाद चाहता है उन सब ने हमें अशिरवाद दिया है लेकिन लेक्शुनाओं में आपको पता है कहीं तरह हैं कि कुछ वीपक्स के लोग आए तो थुड़ा होता है लेकिन हम यह मान के चल रहे हैं क कि मास्टर जी आज अमेले हैं सहाबाद के अमेले के तोर पर ही काम करेंगे आप भी सार्थी रहे हैं इस चुनाओं के तो दिर्को जन्ता आपकी तरह भी देख रहे हैं कि यह आपकी जन्यदारी शाहबाद के इस तरह से आपने वोट मांगे देखिए नो डाउट मैं इस लेकिन आगे जो काम है मास्टर जी मुझे लगता है कि बहुत जादा अच्छे तरह से निभाएंगे क्योंकि भारत्य जन्ता पालिटी की सरकार मानिये मुख्यमंतरी नाइव साणी जी के नेत्री तो में तीसरी बार बनी हैं और इस तीसरी बार के सासन काल में जितने विक जीते हैं और रहूल गांदी जीत गे या हुड़ा जीत गे जाव आरते हैं वह मसीन इवियम आ जाती है आप एक अंधाजा लगाई है मैं एक मोटी सी बात है पत्रकार साती है आपनों समने देखा है इस चुनाओं में कॉंग्रेस ने सीम की लड़ाई लड़ी तीन सीम रहे उनके उड़दा ने कहा कि मैं सीम हो शैल जाने कहा कि मैं सीम हो एक इस तरह पर वर्सों से पार्टी की सेवा में लगाय कितना फरक हुआ वो लोग सीम की लाई लड़ते रहे हमारा कारेकरता चुनाओ की लाई लड़ता रहा कमल के फूल के लिए यह बड़़ा बहुत बढ़ा डिफरेस दोन्नौ पार्टी हो में इस चुनाओं में देख देखिए आज शावाज में करेकर्टा सम्मेलन हुआ और जिस परकार से करेकर्टाओं में उसी थी और अभी दुम्मन जी बता रहे थे कि ऐसे हमारे सलल सभाओं के समय सभाओं के जिनका एक नया नाम मास्टर जी सभास कुलसाना जी करक्था है और मैं तो एक बात कहता हूं क समाज जी ने इस परकार से भी बता रहे थे कि पहले हमारी 25 प्रसेंट वोट मेंग था या 50 प्रसेंट मिला था 25.5 और अब 25.5 से बढ़कर 45.5 हो चुका है मतलब कि हमारा वोट मेंग बढ़ा है मैं तो यह कहता हूं कि समाजी हार कर भी जीत गए और रामकरन काला जी जीत क कर भी हार गए आज हमारे जो 85 थे समाज को शाना जी पांट साल जिस परकार से जंता कि से इन्होंने कुछी दिनों में चनाव इतना उठा दिया कि बिलकुल रामकरन काला ने पिछे भी चनाव लड़ा और समाजी ने इस परकार से ब्रबर में एलेक्शन खना कर दिया एक करताओं के दंपे आज इनोंने रिखने वड़ायोम lessons और संहारोगन. इसमें सभी हमारे यह सुस्षी परधान मंतरी श्री इंडरेंद्रमोंदी जी रहेंगे वहां पर और आज अमिशा जी पहुंच चुके हैं कल उनकी भी पस्तित वहां पर रहेंगे और रख्षा मंतरी श्री राजनाजी और जो दूसरे प्राम्त के भी भारते जिंदा पारट और अपर जी प्राइब करता अपनी विधान सबार चारु विधान सबाट पर को पहुंचेंगे सभी नोग नगाड़ों के साथ वहां पर अपनी तश्तित कराएंगे और वहां पर जिस प्रकार से हमारा हरी का देश हर्याना जहां दूद नहीं का खाना वापसी आते वे व्यवस्ता हमने बना रखिये मांपक खाना ऑपकर एक लास्ट वान आप से रहेगा सारी बातिया आपकी स्वामत है अभी काश्कमार इंधितर नहीं करते हैं प्रेंट को अधिकने को टैस्तितित पूम्रें करता है हम विए पारटी एक तरह से इसको रख देकर ही बेज़ती है और वो उस रत पर बैठ कर चुनाव लड़ता है यूद लड़ता है तो रत तो पहले ही पार्टी सुभास जी को दे चुकी है वार्ट जी को और आप जिसकी रत की बात कर रहे हैं इसमें कोई दोराई नहीं मुझे लगता है कि सरकार जरूर भाई सुभास जी को अपलाइज भी करेगी इनको